हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Genuine Classes में। आप सभी को पता है राजस्थान विश्वविद्यालय की काफ़ी बड़ी अपडेट सामने आ रही है। इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करूंगा UG Admission के बारे में। UG Admission की पहली कट ऑफ लिस्ट आ चुकी है, आप सभी को पता है, और अब जो है फीस पोर्टल भी आ चुका है। और फीस आप कैसे जमा कराएंगे, कैसे आपको फीस जमा करानी है, कहां पर वो आपको पोर्टल मिलेगा, कब तक जमा करानी है, इसको लेकर इस वीडियो में मैं बात करूंगा। साथ ही हम चर्चा करेंगे सेकंड ईयर की एग्जाम के बारे में। सेकंड ईयर की एग्जाम आपकी स्टार्ट होने वाली है, 9 सितंबर से आपके पेपर स्टार्ट हो रहे हैं। साथ ही हम यहाँ पर बात करेंगे आपके जो यहाँ पर सरकारी कॉलेज हैं आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल के, उनमें जो एडमिशन चल रहे हैं वो कब तक हैं, कब उनकी लास्ट डेट है, उसको लेकर हम चर्चा करेंगे। तो कॉलेज से जुड़ी हुई जो अपडेट है वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, तो पैसेंस बना के वीडियो का एंड तक देखना है। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइज, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आपके सरकारी कॉलेज में एडमिशन चल रहे हैं पूरे राजस्थान के अंदर जितने भी सरकारी कॉलेज है, लगभग 350 के आसपास सरकारी कॉलेज हैं, तो सभी में प्रवेश चल रहा है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जितने भी आपकी कॉलेज होती हैं, अब कब तक लास्ट डेट है, कब तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं UG Admission के लिए, तो आज 7 सितंबर लास्ट डेट है। जिसने भी फॉर्म नहीं लगाया है आज शाम तक फॉर्म फिल कर सकता है, आज अंतिम तिथि है। कट ऑफ कब आएगी, तो 3 या 4 दिन बाद आपकी जो पहली कट ऑफ है वो जारी कर दी जाएगी। तो ये तो रही बात आपके कॉलेज में एडमिशन की। अब हम बात करते हैं यहाँ पर राजस्थान विश्वविद्यालय संगठक कॉलेज महाराजा महारानी कॉमर्स और राजस्थान कॉलेज में इसकी जो पहली कट ऑफ है वो 3 सितंबर को आ चुकी है, पहली कट ऑफ लिस्ट। और पहली कट ऑफ लिस्ट में जिन विद्यार्थियों का नाम आया है उनको फीस जमा करानी है 6, 7, 8, यानी 3 दिन तक आप फीस जमा करा सकते हैं, 6 सितंबर से लेकर 8 सितंबर तक। तो फीस कैसे जमा कराएंगे, तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, कैसे फी पोर्टल, फीस पोर्टल को आपको ओपन करना है और कैसे फीस सबमिट करनी है, तो ये मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको फीस पोर्टल पर फीस जमा कराने के लिए सबसे पहले यूनिराज पे जाना पड़ेगा और आप गूगल पे जाके यूनिराज सर्च करेंगे और यूनिराज सर्च करने के बाद आप उस पर क्लिक कर देंगे और मेन वेबसाइट पे जाके क्लिक करेंगे तो ये होम पेज ओपन हो जाएगा राजस्थान विश्वविद्यालय के ऑफिशियल वेबसाइट का। और यहाँ पर UG Admission 2021-22 पे जाएंगे और यहाँ पर एडमिशन का पूरा प्रोसेस आ जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं UG Admission 2021-22 यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रथम मेरिट लिस्ट दिनांक 3 सितंबर 2021 को घोषित की जाएगी, मतलब जा चुकी है। और प्रथम मेरिट लिस्ट जिन विद्यार्थियों का सिलेक्शन हुआ है, जिनका नाम आया है, वो 6, 7, 8 यानी 3 दिन तक आप जो है फीस जमा करा सकते हैं। तो आज दूसरा दिन है, कल तक आप फीस जमा करा सकते हैं। और यहाँ पर साफ साफ लिखा आ रहा है UG ऑनलाइन फीस पेमेंट, तो यहाँ पर फीस पेमेंट के लिए आप क्लिक करेंगे तो ये आपका फॉर्म नंबर, अब जो भी आपने फॉर्म भरा है वो फॉर्म नंबर डालना होगा तो आपकी फीस आ जाएगी, आपको कितनी फीस जमा करानी है तो पूरा स्टेटस आ जाएगा। यहाँ पर आप पेमेंट का स्टेटस चेक भी कर सकते हैं रिसिप्ट नंबर के द्वारा, ठीक है, ये सारी चीज़ आप चेक कर सकते हैं। तो हेलो बच्चों, अगर आपको इंग्लिश बोलने में हिचकिचाहट होती है, अपने इंग्लिश इंटरव्यू की तैयारी करनी है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज़, Doubtnut App लाया है आप सबके लिए इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स, जहां इंग्लिश के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब आप में से हर बच्चा अब अंग्रेजी बोल सकता है। साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सबको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। अभी जाइए और Doubtnut App पर यह कोर्स खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और इतना टॉप क्वालिटी का कोर्स सिर्फ डाउटनट पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस हिसाब से आपको जो है यहाँ पर आपका फीस है वो पे करना है और आप जो है यहाँ पर जो पेमेंट की जो रिसिप्ट है वो भी पा सकते हैं। अगर आप रीप्रिंट पाना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर बस सिंपल सा ही है, आपको पेमेंट करना है आपके फॉर्म नंबर डाल के, फॉर्म नंबर जो भी आपके हैं, जिस जो जब आपने एडमिशन का फॉर्म भरा होगा तो उस समय आपके फॉर्म नंबर मिले होंगे, उसी नंबर के आधार पर आपके जो है फीस जमा होगी। और फीस आपको कितनी जमा करानी है, तो जो आपका मेरिट लिस्ट आउट हुआ है उसमें आपके नाम के आगे फीस दे रखा है कि आपको इतनी फीस जमा करानी है इस कोर्स के लिए। तो बड़ा सिंपल है फीस डिपॉजिट करना, फीस ऑनलाइन ही आपका पेमेंट हो रहा है, तो आप ऐसे कर सकते हैं। सेकेंड ईयर की एग्जाम की बात करें तो आप सभी को पता है कल एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं सभी विद्यार्थियों के जिनकी एग्जाम है सेकेंड ईयर की। तो यूजी सेकेंड ईयर का टाइम टेबल आने के बाद एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं और 9 सितंबर से आपके जो है पेपर स्टार्ट होने वाले हैं। अब भाई पेपर पैटर्न क्या रहने वाला है, क्या-क्या गाइडलाइन है, ये सारी बातें मैं बहुत सारी वीडियो बना चुका हूं। सेपरेट सेपरेट मैंने वीडियो बना दी है। बीएससी का पेपर पैटर्न क्या है, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, आपको 50% ही अटेम्प्ट करना है दोस्तों, मैंने आपको बता दिया है। अगर आपका पेपर 100 नंबर का है तो आपको 50 नंबर का अटेम्प्ट करना है, आपका पेपर 80 नंबर का है तो आपको 40 नंबर का अटेम्प्ट करना है, आपका पेपर 50 नंबर का है तो आपको यहाँ पर 25 नंबर का अटेम्प्ट करना है। तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ। बीए वालों के लिए अलग से मैंने दो वीडियो बना दी है, एक तो पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट के ऊपर और एक मैंने बनाई है अभी लेटेस्ट बनाई है ज्योग्राफी, वो भी आप जाके देख सकते हैं। साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा आप एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो एडमिट कार्ड बड़ा सिंपल है डाउनलोड करना। तो सेकंड ईयर का आपको एडमिट कार्ड कैसे आप डाउनलोड करें तो मैं आपको बताना चाहूंगा। यहाँ पर आपको होम पेज पे जाना होगा और उसके बाद स्टूडेंट कॉर्नर पे जाके एग्जामिनेशन पे क्लिक करेंगे और एग्जामिनेशन पे क्लिक करने के बाद में आपको जो है यहाँ पर ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म 2021 पे क्लिक करेंगे और ये वेबसाइट आ जाएगी, इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर आपके जो है ये पूरा पेज खुल जाएगा और यहाँ पर थ्योरी एग्जाम एडमिट कार्ड दे रखे हैं। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा यूजी सेकेंड ईयर। तो यहाँ पर यूजी कोर्स है पहली बात तो, उसके बाद में आप सेलेक्ट कर सकते हैं, आप आर्ट्स हैं, बीएससी है, बीकॉम है, या अगर आप बीएससी करेंगे तो बीएससी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर बीएससी पार्ट टू आ गया है क्योंकि पार्ट टू के यहाँ पर एग्जाम चल रहे हैं, तो उसको आप प्रोसीड कर देंगे। अब आप जो है आपका एडमिट कार्ड आपकी जनरल डिटेल से निकाल सकते हैं, जिसमें आपका नेम, आपका फादर का नेम, आपके मदर का नेम या बाय रोल नंबर से निकाल सकते हैं और आपके फॉर्म नंबर जो आपने एग्जाम का फॉर्म भरा था उसके नंबर से भी निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने जो है एग्जाम का जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और आपकी जो एग्ज़ाम है वो 9 तारीख से स्टार्ट हो रही है, यानी 9 सितंबर से आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट हो रही है। वहीं थोड़ा सा संशोधन भी किया गया है, तो जो टाइम टेबल में संशोधन किया है पीटीटी एग्जाम के चलते या एसआई की एग्जाम के चलते, तो वो भी मैंने वीडियो बना दी है। जो संशोधित टाइम टेबल आया है बीए बीएससी बीकॉम का, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट थी जो मैंने आपको बता दी है कॉलेज से जुड़ी हुई। ऐसी और अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।